नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है Sartatva चैनल पर। आज हम बात कर रहे हैं एक अनोखी चिकित्सा पद्धति के बारे में जिसका नाम है Reiki. Reiki का शाब्दिक अर्थ होता है आध्यात्मिक ऊर्जा का मार्गदर्शन। आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में तनाव और चिंता होना आम बात है। ये न सिर्फ हमारे मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं बल्कि शारीरिक परेशानियों को भी जन्म देते हैं। ऐसे में Reiki एक प्राकृतिक चिकित्सा के रूप में तनाव और चिंता को कम करने में हमारी मदद कर सकती है। यदि आपने अभी तक Sartatva को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यह आपके लिए एक सुनहरा अवसर है। घंटी का बटन दबाकर आप हमारे नए वीडियो की सूचनाएं प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में गहराई से जानते हैं Reiki क्या है और यह तनाव और चिंता से मुक्ति दिलाने में किस प्रकार सहायक है।
Reiki क्या है? Reiki एक प्राचीन जापानी चिकित्सा पद्धति है जो हमारे शरीर में बहने वाली सूक्ष्म ऊर्जा के संतुलन पर आधारित है। इस ऊर्जा को जापानी में की और Sanskrit में प्राण के नाम से जाना जाता है। Reiki का मानना है कि जब हमारे शरीर में ऊर्जा का प्रवाह अवरुद्ध हो जाता है तो हमें शारीरिक और मानसिक परेशानियां होती हैं। Reiki मास्टर या चिकित्सक अपने हाथों को हल्के से हमारे शरीर पर या उसके ऊपर रखकर इस ऊर्जा के प्रवाह को संतुलित करने का प्रयास करते हैं। Reiki किसी भी धर्म या संप्रदाय से जुड़ी नहीं है और इसे अन्य उपचारों के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है। Reiki कैसे काम करती है? Reiki के काम करने का तरीका अभी भी वैज्ञानिक रूप से पूरी तरह से सिद्ध नहीं है, लेकिन माना जाता है कि Reiki मास्टर के हाथों से निकलने वाली ऊर्जा हमारे शरीर में मौजूद अवरुद्ध ऊर्जा को हटा देती है, जिससे ऊर्जा का प्रवाह संतुलित हो जाता है। यह संतुलन हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद करता है। Reiki तनाव और चिंता को कैसे कम करती है? तनाव और चिंता के दौरान हमारा शरीर तनाव हार्मोन्स का उत्पादन बढ़ा देता है। Reiki इन हार्मोन्स के स्तर को कम करने में मदद कर सकती है, जिससे हमें शांत और तनाव मुक्त महसूस होता है। साथ ही Reiki हमारे दिमाग को शांत करने और गहरी विश्राम की अवस्था में लाने में भी सहायक होती है। इससे हमारा तंत्रिका तंत्र संतुलित होता है, जो तनाव और चिंता को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अनुसंधान क्या कहता है? कुछ शोध बताते हैं कि Reiki तनाव, चिंता, दर्द और नींद की समस्याओं को कम करने में मददगार हो सकती है।
उदाहरण के लिए, National Centre for Complementary and Integrative Health द्वारा किए गए कुछ अध्ययनों में Reiki के सकारात्मक परिणाम देखे गए हैं। हालांकि यह ध्यान रखना जरूरी है कि Reiki को किसी भी बीमारी का इलाज नहीं माना जाता है। यह पारंपरिक उपचारों का पूरक हो सकती है। Reiki का अनुभव कैसा होता है? Reiki का अनुभव हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग हो सकता है। कुछ लोगों को गर्मी या ठंडक महसूस होती है, जबकि कुछ को झुनझुनी या स्पंदन महसूस होता है। कुछ लोग गहरी शांति और विश्राम का अनुभव करते हैं, जबकि कुछ लोग भावनाओं को व्यक्त करते हैं। यह ध्यान रखना जरूरी है कि Reiki का अनुभव तुरंत नहीं होता है। कई बार कुछ सत्रों के बाद ही इसका प्रभाव दिखने लगता है। Reiki कहाँ मिल सकती है? Reiki प्रशिक्षित चिकित्सकों द्वारा प्रदान की जाती है। आप अपने शहर में Reiki चिकित्सकों को ढूंढने के लिए ऑनलाइन खोज कर सकते हैं। Reiki के कुछ फायदे। तनाव और चिंता को कम करता है। दर्द और सूजन को कम करता है। नींद की गुणवत्ता में सुधार करता है। प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है। भावनात्मक स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है। Reiki के कुछ नुकसान। Reiki का कोई ज्ञात दुष्प्रभाव नहीं है। यह महंगा हो सकता है। यह किसी भी बीमारी का इलाज नहीं है। Reiki तनाव और चिंता को कम करने के लिए एक प्राकृतिक और सुरक्षित तरीका है। यदि आप तनाव और चिंता से परेशान हैं तो Reiki आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है।
तो दोस्तों, आज हमने Reiki के बारे में जाना और यह कैसे तनाव और चिंता से मुक्ति दिलाने में मददगार हो सकती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल Sartatva को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।